यमुनानगर के थडा साहिब जोडिया गुरुद्वारा में एक सितंबर से हरि झंडी देकर रवाना की गई यात्रा का पांच राज्यों में जमकर स्वागत हुआ और ऐसे में इस यात्रा का मुख्य मकसद यही था कि भाई कन्हैया साहब जी के जीवन शैली को जन जन तक पहुंचाया जाए, क्योंकि कन्हैया जब जंग में मैदान में पानी पिलाने का काम कर रहे थे तो उन्होंने केवल अपनों को ही नहीं देखा बल्कि दुश्मन को भी पानी पिलाने का काम किया और यही कारण है कि आज इस यात्रा में मुस्लिम भाईचारा भी आगे आया और उसने भी यमुनानगर में यात्रा के वापस लौटने पर यात्रा का स्वागत किया। यात्रा के नेतृत्व कर रहे महंत करमजीत सिंह ने बताया कि इस यात्रा का लोगों को खूब सहयोग मिला है और भाई कन्हैया साहब का यह 300 साल एक बड़ी यादगार के रूप में सबके सामने आया है। हालांकि यह यात्रा यमुनानगर से एक सितंबर को रवाना होकर उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और punjab के कुछ हिस्से से होकर वापस यमुनानगर लौटी है, लेकिन यहां एक दिन रुकने के बाद यह यात्रा फिर से punjab के लिए रवाना होगी। बता दें कि इस यात्रा में सैकड़ों लोग शामिल हैं जो कि यात्रा की शुरुआत से ही साथ चले थे, लेकिन अभी भी यात्रा के साथ ही भाई कन्हैया साहब के जीवन के बारे में पूरी जानकारी भी हासिल कर रहे हैं। इस यात्रा को लेकर पूर्व विधानसभा उपाध्यक्ष अकरम खान भी नमन करने पहुंचे और उन्होंने भी इस यात्रा का स्वागत किया। उनके साथ मुस्लिम समुदाय के और भी कई लोग शामिल थे। उन्होंने भी भाई कन्हैया साहब के बारे में बताया कि इंसानियत का पाठ पढ़ने वाले भाई कन्हैया साहब के जीवन के बारे में सब लोगों को जानना जरूरी है, क्योंकि उन्होंने ही इंसान में इंसानियत कैसी बसती है इसके बारे में जंग के मैदान में बताया था।
ਪੰਜ ਸਟੇਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਸਤੰਬਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਅ, ਕਰੀਬਨ ਸਾਢੇ ਬੱਤੀ ਸੌ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਯਾਤਰਾ ਹੋ ਕੇ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਗਏ ਆ ਉੱਥੇ ਸੰਗਤ ਨੇ ਬਹੁਤ ਭਾਰੀ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ। ਸਾਡਾ ਵੀ ਸਵਾਗਤ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਔਰ ਹਰਿਆਣੇ ਤੇ ਮਾਣ ਸਮਝਿਆ ਵੀ haryana ਵਿੱਚ ਯਮੁਨਾ ਨਗਰ ਇੱਕ ਐਸਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਭਾਈ ਕਨ੍ਹਈਆ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਹੈੱਡਕੁਆਟਰ ਹੈ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਈ ਹੈ। ਸ- ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਪੂਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤੇ ਗਏ, ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਪੂਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤੇ ਗਏ।
ਔਰ ਅੱਜ ਇਹ ਯਾਤਰਾ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਸਟੇ ਵਾਸਤੇ ਜੋੜੀਆਂ ਵਿਖੇ ਰੁਕੇਗੀ ਤੇ ਪਰਸੋਂ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਫਿਰ ਇਹ ਯਾਤਰਾ ਅੱਗੇ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਲਈ ਚੱਲੇਗੀ। ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਸਮਾਗਮ ਹੈ ਉਹ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇਗਾ। ਪਹਿਲਾ ਸੰਦੇਸ਼, ਨਾ ਕੋ ਵੈਰੀ ਨਾ ਹੀ ਬੇਗਾਨਾ, ਸਗਲ ਸੰਗ ਹਮਕੋ ਬਨਿਆਈ। ਕੋਈ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਬੇਗਾਨਾ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ, ਇੱਕ ਰੱਬ ਦੇ ਬਣਾਏ ਇਨਸਾਨ ਨੇ। ਔਰ ਨਸ਼ਾ ਵਿਰੋਧੀ, ਦਾਜ ਵਿਰੋਧੀ ਔਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਭੈੜੀਆਂ ਕੁਰੀਤਾਂ ਜੋ ਅੱਜ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਈਰਖਾ, ਦਵੈਸ਼, ਜੋ ਇਹ ਨੈਤਿਕ ਜੋ ਸਾਡੇ ਨਿਯਮ ਨੇ, ਅਸੂਲ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਨਸਾਨ ਗਿਰ ਚੁੱਕਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਸਿਰੇ ਤੋਂ ਸੁਰਜੀਤ ਕਰਨ ਲਈ ਇਹ ਕੱਢੀ ਗਈ ਹੈ।
आज मैं ही नहीं, पूरा शहर ही इस यात्रा का स्वागत करने के लिए सड़कों पे है। और संदेश तो मैं यही कहूँगा कि एक मानवता का संदेश है कि भाई कन्हैया ने जिस तरीके से उस वक्त में जब दो फौजें लड़ रही थी और जो भी उनके सोल्जर थे, जख्मी थे या चाहे वो किसी भी फौज के थे, उन सब की सेवा करी, पानी पिलाया, एक मानवता का संदेश है। ये मैं तो वही कह रहा हूँ कि मानवता का संदेश है। सभी धर्म के लोग भी आए हैं, सभी लोग इस पूरा शहर ही इसमें शामिल है और एक मानवता का संदेश है, उसका सब स्वागत करें।